अगर आप सभी के भी कुछ ऐसे क्वेशन्स हैं जिन पर आप काफी टाइम से क्लियर जवाब ढूंड रहे हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए है So Hello Everyone, मेरा नाम है रोहित और मैं एक्स्क्लूसिवली बात करता हूँ इंडियन कोईन्स यानि की भारते सिकों के बारे में जिनिम देशी भाषा में कहते हैं चिलर So Welcome to Chiller ग्यान जैसा कि आप सभी जानते हैं कि OLX Quicker दो ऐसे टॉप ऑनलाइन प्लैटफोर्म्स हैं जहां लोग अपना पुराना समान बेशने को डालते हैं और जिन लोगों को इन समान की जुरूत होती है वो उन्हें कॉंटेक्ट करते हैं और उसे खरीदते हैं लेकिन जब बात आती है OLX या Quicker पे कोईन्स को खरीदने या बेशने की तो मामला एकदम अलग होता है तो ये कैसे अलग है अच्छे से मैं आप सबी को समझाने वाला हूँ आज के इस वीडियो में तो अगर आपने वीडियो को भी तक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटफट से कर दीजिए तो बिने किसी देरी के जानते हैं OLX Quicker पे सिक्के खरीदने बेशने के असली सच को सबसे पहले बात करते हैं आपके सबसे चर्चित कोशिन की OLX Quicker पे सिक्के कैसे बेचे तो आईए एक छोटे से डेमो के जरीए आपको समझाता हूँ Google पे OLX तो सर्च करें और ये open हुई OLX की website जब हम यहाँ पे coins या फिर old coins सर्च करते हैं तो हमें लाको करोडों के पुराने सिक्के listed देखने को मिलते हैं कई सिक्कों के price में तो इतने zero लगे होते हैं जिनने count करना पड़ता है कि आखिर ये कितना amount है जैसा कि आप सब भी यहाँ पे देख भी सकते हैं अब मुझे कभी ये बात समझ में नहीं आई है कि ये सब देखकर majority लोगों को ऐसा क्यों लगता है कि ये सिक्के असल में इतने कीमत पे बिक रहे हैं या फिर बिकते हैं एक्जेम्पल के लिए आप 1947 के इस सिक्के को देख लें इसका प्राइस 4,70,000 रुपए रखा गया है अब जो तो professional collectors हैं उन्हें तो पता है कि ये common सिक्का है और उपर से condition भी बहुत लोग कोई 10 रुपए में भी इसे नहीं खरे देगा लेकिन जो नए लोग हैं वो ऐसे प्राइस को देखके fantasize हो जाते हैं तो ऐसे नए लोगों को मैं एक छोटे से example से इस concept को clear करना चाहूंगा तो कुछ समझ आया आपको इसे सिक्के बेचना नहीं कहते हैं इसे कहते हैं केवल एक ad post करना जो की कोई भी कहीं से भी कर सकता है चंद मिन्टों में इसमें ना आपको सिक्कों की knowledge होनी चाहिए ना ही उनके market estimates की बस आपको 0 पे 0 लगाते जाना है और अपने मन मर्जी के amount को जितना बढ़ा के दिखा पाओ आप उतना दिखा सकते हो इसलिए note करने वाली बात यहाँ पे यह है कि जब कोई भी layman ऐसी post कर सकते हैं तो कैसे आप उस value को authentic समझ सकते हैं उस सिक्के की आप कैसे without any relevant facts यह conclude कर लेते हैं कि वो सिक्का उतना महंगा सिक्का होगा या फिर लाको करोडों में बिक रहा है इसलिए मेरी आपको advice है कि ऐसी post को कभी भी सिक्के की valuation के purpose से reference लेके ना चलें और आपको अपना ये भ्रहम दूर करना होगा कि OLX quicker पे सिक्के बिकते हैं यहां ना तो सिक्के बिकते हैं ना ही सिक्के खरीदे जाते हैं quicker OLX पे मुझे आज तक केवल coin की ad post करने वाले ही लोग मिले हैं खरीदने वाले नहीं अब next सवाल आता है कि क्यूं नहीं बिकते OLX quicker पे सिक्के इसके important reasons मैं आपको बताता हूँ क्या आपने कभी OLX quicker में किसी fridge, washing machine किसी TV का price करोडों में देखा है I think नहीं देखा होगा कभी सोचा है कि ऐसा क्यूं ऐसा इसलिए क्यूंकि हम सभी को idea होता है कि fridge, washing machine, TV जैसे products market में किस price range में बिकते हैं 15,000, 20,000, maximum 50,000 इस वज़े से कोई भी उनका second hand price fall to में बहुत ज़्यादा बढ़ा के नहीं लगाएगा OLX या quicker पे और अगर by chance कोई इनकी cost करोडों में लगाता भी है तो लोग उस पे हसेंगे ही और उसकी post को ignore भी करेंगे लेकिन सिक्कों के case में एकदम opposite scenario है 99% जनता जो OLX quicker पे आती है उन्हें सिक्कों की कोई knowledge नहीं होती है किसी को पता ही नहीं है कि किसी सिक्के की value है भी या फिर नहीं कौन सा सिक्का अस्त्री है कौन सा नकली कौन सा rare है कौन सा common वो इस बारे में कुछ नहीं जानते हैं यानि जो ad post कर रहा है और जो ad देख रहे हैं दोनों ही एक ही category के हैं लेकिन लोग फिर ऐसी post क्यों करते हैं और दूसरे लोग ऐसी post क्यों देखते हैं इसके दो मुख्य कारण है लालच और अज्यानता यानि कि greed and lack of knowledge about coins ad डालने वाले को घर में कोई पुराना सिक्का मिलता है वो खुश हो जाता है और उसे लगता है कि वैसा सिक्का दुनिया में किसी और के पास है ही नहीं तो इस lack of knowledge की वज़े से वो सोचता है उसे उस सिक्के के अच्छे खासे पैसे मिलने चाहिए और इस सपने को सिरफ खयालों खयालों में पुरा करने का सबसे आसान तरीका उसे सूचता है फटा-फट से OLX या quicker पे पोस्ट डाल दो लाको करोरों की क्या पता तुक्का लग जाए अब दूसरे आते हैं वो लोग जो ऐसे coin post देखते हैं ये भी एड डालने वालों की तरह ही लोग हैं जिने सिक्कों की बिल्कुल knowledge नहीं है ये कोई सिक्के खरीदने के परपसे नहीं आते हैं quicker OLX पे ये बस ये देखके चले जाते हैं कि अरे वा ऐसा सिक्का तो मेरे पास भी है इसका rate तो यहाँ पे करोडों में है मैं भी अपना सिक्का बेशने को डालूंगा क्या पता मेरा भी तुक्का लग जाए अब समझने वाली बात यहाँ पे यह है कि सिक्कों को खरीद कोई नहीं रहा है बस देखा देखी में ऐसे सिक्कों की irrelevant posts का बस database बढ़ता ही जा रहा है इन OLX quicker जैसी websites पे यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि actual coin collectors, dealers या numismatic field के जो लोग है they never refer such websites specially for buying, selling और studying of coins आम आदमी जिसे सिक्कों की knowledge नहीं है वो तो क्यों ही लाकों करोडों खर्च करेगा ऐसे सिक्कों पे लेकिन फिर भी अगर buy chance कोई ऐसे भोले बाले लोग है जो बिना knowledge के ऐसे सिक्के खरीदने के बारे में सोचते हैं तो kindly अपने पैसे waste ना करें OLX quicker और auction house जैसे platforms में क्या फरक है currency related इंडिया के top auction house जैसे टोड़ी वाला auction जैसे टोड़ी वाला का lot लेते हैं जिनके सिक्के सच में genuine और worth selling होते हैं इनके पास expert numismatics की teams होती है जो हर सिक्के को check करती है उसकी genuineness के लिए फिर valuation और catalog preparation होती है auction के लिए और finally सिक्के auction होते हैं अब इतना मेहनत का काम वो obviously free में तो करेंगे नहीं उसके लिए heavy fees charge की जाती है buyer और seller दोनों को तो जहां इतना लंबा process होगा fees लगेगी obviously वहाँ से लाकों के ऐसे लोग तो पहले ही filter out हो जाएंगे जो हर दूसरे common सिक्कों को भिशने के बारे में सोचते रहते हैं अब OLX Quickets में coins की post करने वाले ना तो genuine dealers हैं ना उन post को review करने वाले कोई coin experts बैटे हैं ना ही किसी पे कोई fees लगती है यानि कोई filtration process है ही नहीं तो free में तो कोई कुछ भी post कर सकता है तो viewers इस वीडियो के माद्देम से ना तो मैं quicker OLX को defame करना चाहता हूं और ना ही promote बस आपको इस platform पे coin selling की सच्चाई से अवगत कराना चाहता हूं ये websites उन old products के sale और purchase के लिए अच्छी हैं जिनके standardized price रहते हैं और जिनके बारे में आपको knowledge रहती है जैसे मैंने बताया TV, phone, furniture, etc ताकि आप decision ले पाओ कि इस दाम पे आपको ये चीज़ खरीदनी है या नहीं मैंने खुद कम से कम अपने 7 अप पुराने smart phones यहां पे बेचे हैं और मेरा experience इनको लेके अच्छा ही रहा है लेकिन जब सिक्कों को बेचने, खरीदने या फिर उनकी valuation की बात आती है तो ये बिल्कुल भी reliable platforms नहीं है इस चीज़ का आप सभी को खास ख्याल रखना है और आगे भी इस वीडियो को शेर करके लोगों को guide करना है OLX quicker जैसे ही India Mart snap deal यहां से भी मैं आपको सिक्के purchase करना recommend नहीं करूंगा मेरी collection के शुरुआती दिनों में यह websites तो नहीं थी लेकिन उस ताइम eBay ज़रूर होता था तो मेरे साथ भी एक दो बार ऐसा हुआ है कि मुझे नकली सिक्के मिले हैं ऐसी website से लेकिन यह सभी part of learning process होता है इसे experience से आप सीखते हैं और स्तर्क रहते हैं future में तो I hope आपको आज का यह awareness वीडियो बहुत informative रहा होगा तो वीर्स कैसा लगा आप सभी को Quicker OLX पे सिक्के खरीदने बेचने से related यह आई ओपनर वीडियो मेरे हिसाब से अब आप सभी को एकदम clarity मिल गई होगी आप सभी अपना feedback और reactions माज सा share कर सकते हैं comment section में और मेरी आप सभी से request है कि इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेर करें अपने facebook, whatsapp groups और सभी social platforms पे ताकि यह information ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाए और हाँ वीडियो को like और channel को subscribe करना बिल्कुल न भूले और अगर आपको चिलर गयान के efforts और content अच्छे लगते हैं तो आप ज़रूर thanks show कर सकते हैं नीचे thanks बटन पे click करके और अगर आप देखना चाते हैं हमारे बहुत interesting vlog videos तो ज़रूर चेक करें हमारा दूसर चैनल मिया मिटू उपर i button पे click करके और ज़रूर इस चैनल को भी subscribe कर ले so thanks for watching our video मैं जल्दी upload करूँगा अपना next चिलर वीडियो so stay tuned to चिलर गयान till then जय हिन